Hello friends, welcome to swing trade. Friends, आज हम बात करेंगे महानगर गैस लिमिटेड कंपनी के बारे में, जो कि एमजीएल के नाम पे हम जानते हैं। इस कंपनी का एनालिसिस करने से पहले फ्रेंड्स आप सबको मैं जरूर रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप इस चैनल पे नया है तो चैनल को तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। उसके साथ में अगर आपके पोर्टफोलियो में कोई स्टॉक है उसका एनालिसिस देखना चाहते हैं, यहाँ पे आपके जरूर देख सकते हैं। और यहाँ पे ये वीडियो आपको जरूर देखना चाहिए, जो कि बेस्ट स्मॉल कैप स्टॉक्स है। काफ़ी सारे फ्रेंड्स कल मुझे पूछ रहे थे कि कौन सा स्मॉल कैप स्टॉक्स हम लेके चल सकते हैं, क्योंकि आपने इस बार स्मॉल कैप स्टॉक्स का लिस्ट नहीं बताया है, तो इसीलिए ये वीडियो आप जरूर देख लीजिए। यहाँ पे फाइव बढ़िया सा स्टॉक बताया हुआ है जो कि स्मॉल कैप स्टॉक्स है। इस स्टॉक में अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो ऐसा भी टारगेट है आपको एट्टी परसेंट तक का गेन भी मिल सकता है, जो कि कंपनी बहुत सॉलिड कंपनी है, ठीक है। और कौन सा लेवल पे लेना है और कौन सा लेवल पे कौन से टारगेट तक लेना है, वीडियो में आप आखिर तक बने रहिए तो ही आपको अच्छा सा एक नॉलेज मिल सकता है, ताकि कौन सा स्टॉक को आपको किस किस पर्पज़ में लेना है, long term investment में लेना है या तो फिर swingtrade में लेना है, ठीक है। तो इस वीडियो को देख लीजिए जरूर। आज जो हम बात करेंगे महानगर गैस लिमिटेड कंपनी के बारे में, जो कि एमजीएल के नाम पे हम जानते हैं। इस कंपनी एक 8300 करोड़ का मार्केट कैप है। अगर स्टॉक का पी देखेंगे तो 9.9 पी है, मतलब एक अंडर वैल्यू स्टॉक है, ठीक है ना। तो इस स्टॉक में अभी हमें देखना है और बाकी सारा पैरामीटर देखना है कि क्या कर सकते हैं। जब हम रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड की बात करेंगे, यहाँ पे 26 है, जो कि बहुत बढ़िया है, और प्रमोटर प्लेज भी जीरो है। प्रमोटर का होल्डिंग जो है थर्टी टू परसेंटेज का प्रमोटर का होल्डिंग है, और debt free company, almost debt free company है, क्योंकि zero point zero two percentage का डेट है, वो इतना ज़्यादा डेट नहीं है, मैनेजेबल है। अगर हम देखेंगे क्लोज टू जीरो है बिल्कुल। अगर हम इसका बुक वैल्यू देखेंगे 354 का बुक वैल्यू है, करंट मार्केट प्राइस जो चल रहा है 848 पे चल रहा है। अगर हम इसका ऑल टाइम हाई की बात करेंगे तो यहाँ पे 1378 ऑल टाइम हाई है। स्टॉक बिल्कुल ऑलमोस्ट 38% का करेक्शन हो चुका है ये स्टॉक में। अगर हम इसका यहाँ पे अगर हम देखते हैं आरओई भी 20 का आरओई है, और स्टॉक किस फील्ड में बिजनेस करता है वो पहले देखेंगे, जो कि महानगर गैस लिमिटेड कंपनी जो है मुंबई में इनका बिजनेस है, जो कि presently supplying natural gas in India Mumbai. Mumbai में नेचुरल गैस का सप्लाई है इनका। अगर हम यहाँ पे जाके देखेंगे जो कि कंपनी का, अगर हम यहाँ पे क्वार्टरली रिजल्ट आगे चेक करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे कंपनी का जो सेल्स है, सेल्स एक स्टेबल रहा है। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे 838 करोड़ का जो कि सेल्स हुआ है, जो कि पिछला अगर सितंबर में देखते हैं 507 करोड़ का सेल्स था। अगर हम नेट प्रॉफिट की बात करेंगे यहाँ पे सितंबर में 204 करोड़ का नेट प्रॉफिट है, जो कि लास्ट क्वार्टर में सितंबर में 144 करोड़ का प्रॉफिट था। अगर हम लास्ट चार क्वार्टर में भी अगर हम देखेंगे यहाँ पे 838 करोड़ का प्रॉफिट आया है। अगर हम यहाँ पे सेल्स की बात करेंगे 2830 करोड़ का सेल्स निकल करके आया है, जो कि एक स्टेबल ग्रोथ रहा है कंपनी में, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर हम यहाँ पे देखेंगे मार्च 2021 को, यहाँ पे कोविड के हिसाब से तो यहाँ पे 2153 करोड़ का सेल्स था, और यहाँ पे प्रॉफिट भी थोड़ा सा कोविड के हिसाब से तो थोड़ा प्रॉफिट भी कम था कि जो 620 करोड़ का यहाँ पे प्रॉफिट था। अगर हम, हम यहाँ पे बैलेंस शीट में देखते हैं, बैलेंस शीट में हमें दो फैक्टर देखना होता है जो कि रिजर्व है। रिजर्व तो हमेशा ग्रोइंग होते जा रहा है। देखिए यहाँ पे 691 से लेके अभी 3400 करोड़ का रिजर्व हो चुका है, जो कि बहुत बढ़िया से रिजर्व हुआ है, रिजर्व बढ़िया से ग्रो हो रहा है। अगर हम बोरोइंग की बात करेंगे, बोरोइंग यहाँ पे थोड़ा सा बोरोइंग है जो कि 74 करोड़ का बोरोइंग यहाँ पे है, जो कि ऑलमोस्ट डेट फ्री है, क्योंकि 74 करोड़ का बोरोइंग है, इतना ज़्यादा बोरोइंग नहीं है। अगर हम यहाँ पे देखेंगे सी डब्ल्यू I P में भी वर्क इन प्रोग्रेस में 596 करोड़ भी है, ठीक है। अगर हम यहाँ पे प्रमोटर का होल्डिंग देखते हैं, यहाँ पे एफ I का अच्छा खासा होल्डिंग है, जो कि 29% का एफ I के पास में होल्डिंग है, प्रमोटर के पास में 32% का होल्डिंग है, और यहाँ पे डी I के पास में 17% का होल्डिंग है, गवर्नमेंट के पास में 10% का होल्डिंग है, ओनली पब्लिक के पास में 10% का होल्डिंग है। फ्रेंड्स अगर इसी हिसाब से हम देखते हैं ये स्टॉक में इतना ज़्यादा करेक्शन हो रहा है, तो ये स्टॉक में हमें किसके लिए लेना है, अगर लेना है तो किसके लिए लेना है और कौन सा लेवल पे लेना है, वो जानना बहुत ज़रूरी है फ्रेंड्स। अगर ये चीज़ समझ के अगर हम ट्रेड करेंगे ये स्टॉक में बहुत अच्छा सा प्रॉफिट कमा सकते हैं। मैं क्यों बोल रहा हूँ, देखिए फ्रेंड्स, अगर इस स्टॉक में आप सिंपली अगर इस स्टॉक में एंट्री करेंगे, अगर आप देखेंगे ना तो इस स्टॉक में देखिए अगर हम इसमें swingtrade करते हैं बहुत अच्छा सा पैसे बनता है। देखिए इसका चार्ट पैटर्न से आपको भी पता चल रहा होगा कि स्टॉक का एक swingtrade चार्ट पैटर्न है बिल्कुल। अगर आप देखेंगे तो इस हिसाब से देखिए यहाँ पे स्टॉक का एक रेंज बना हुआ है, देखिए स्टॉक का एक रेंज बना हुआ है। अब देखिए यहाँ पे बिल्कुल एक रेंज बना हुआ है, ये रेंज पे आता है, ये रेंज से फिर ऊपर का रेंज पे चलता है, ऊपर का जो रेंज है ये रेंज है। देखिए स्टॉक का अगर आप रेंज देखेंगे तो अपर रेंज देखिए ये एक रेंज बिल्कुल चल रहा है। तो इस हिसाब से अगर आपको ये स्टॉक में देखना है तो ये बिल्कुल मतलब जो बॉटम है, अगर हम बॉटम की बात करेंगे, बॉटम से कितना परसेंटेज का अभी ये ऊपर चल रहा है। देखिए अगर आपको ये स्टॉक में पोजीशन बनाना है, मेरे हिसाब से अभी इतना ज़्यादा रिस्क नहीं है, क्योंकि अभी बिल्कुल लोअर रेंज पे चल रहा है। यहाँ से और कितना परसेंट आ सकता है, 4-5% का फॉल आ सकता है इसके नीचे। अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे कितना परसेंट का गेन आ सकता है वो जानना बहुत ज़रूरी है फ्रेंड्स, ठीक है। मेरे हिसाब से अगर हम इस स्टॉक में पोजीशन बनाएंगे, अभी अगर पोजीशन बनाते हैं तो ये स्टॉक में हमें एक 47% तक का गेन मिल सकता है। मैं क्यों बोल रहा हूँ, देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे स्टॉक काफ़ी बार यहाँ पे एक सपोर्ट फेस किया है। देखिए यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक बार सॉरी रेजिस्टेंस फेस किया है, यहाँ पे एक रेजिस्टेंस फेस किया है स्टॉक में, और यहाँ पे एक बार रेजिस्टेंस फेस किया है, यहाँ पे भी एक बार रेजिस्टेंस फेस किया है। तो इस हिसाब से मुझे ऐसा लगता है यहाँ पे forty four, forty seven percentage का गेन आपको मिल सकता है। अभी अगर 848 से बाई करके चलते हैं तो अगर आप यहीं पे कहीं पे बाई करके इस स्टॉक में पोजीशन बनाए तो होल्ड कीजिए, आपको स्टॉक को एक बार आने दीजिए ये लेवल पे, जो कि 1242 तक आ सकता है। इसके लिए हो सकता है आपको 6 मंथ्स 9 मंथ्स लग सकता है, ठीक है, लेकिन ये लेवल तक जरूर आएगा, क्योंकि देखिए ना उसका चार्ट पैटर्न देखिए ना, उसका चार्ट पैटर्न ही ऐसा ही बना हुआ है, swingtrade का चार्ट पैटर्न है, ठीक। तो इस हिसाब से आप ये लेवल तक जरूर इंतजार कर सकते हैं। लेकिन अगर आप सेफली अगर इन्वेस्टमेंट सेफली अगर आपको ये स्टॉक में गेन चाहिए तो मेरे हिसाब से ये जो लेवल है ना, ये लेवल देखिए, ये जो रेजिस्टेंस फेस किया हुआ ना, ये यहाँ तक भी आप लेके चल सकते हैं। यहाँ पे बहुत बार स्टॉक ने रेजिस्टेंस फेस किया हुआ है, ठीक है। आपको बिल्कुल ये लेवल तक अगर चलेंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, जो कि 1186 का लेवल है। अगर वहाँ तक ये स्टॉक में पोजीशन बनाते हैं फ्रेंड्स, आपको एक 40 परसेंटेज का गेन मिल सकता है। ये टारगेट जरूर अचीव हो जाएगा सिक्स मंथ्स में, ठीक है। सिक्स टू नाइन मंथ्स में ये आपका टारगेट जरूर अचीव हो जाएगा, उससे पहले भी हो सकता है, बहुत जल्दी भी हो सकता है, ठीक है। तो लेकिन ये स्टॉक में अभी अगर आप बने रहेंगे तो ही अच्छा सा गेन मिल सकता है। अगर आप इस चक्कर में अगर रहेंगे कि हो सकता है नीचे आ जाए तो ही बाई करके चलेंगे, हो सकता है आ जाए, हो सकता है नहीं भी आए, लेकिन ऐसा कोई गारंटी नहीं होता है ना, क्योंकि चार्ट पैटर्न की जहाँ पे हम बात करते हैं, सपोर्ट रेजिस्टेंस की बात जहाँ पे करते हैं, तो कभी परफेक्ट नहीं होता है, ठीक है ना, वो प्रोबेबिलिटी पे चलता है। अगर हम आरएसआई की बात करेंगे, आरएसआई देख लीजिए फ्रेंड्स, एक 25 आरएसआई पे चल रहा है स्टॉक, ठीक है। ये जो स्टॉक है 25 आरएसआई पे ट्रेडिंग हो रहा है, ये मतलब रिस्क इतना है ही नहीं जिस हिसाब से हम सोच रहे हैं ना, इस स्टॉक में इतना ज़्यादा रिस्क नहीं है, तो आप उसी हिसाब से आप अपना पोजीशन बना सकते हैं। आपको swingtrade के लिए लेना है फ्रेंड्स, ये जो मैं बता रहा हूँ आपको swingtrade के लिए लेना है, आपको long term investment में नहीं जाना है अभी। आपको मैं स्टॉक रिकमेंड कर रहा हूँ, आप अभी इस स्टॉक को swingtrade के लिए लीजिए और अपना वहाँ तक का टारगेट ले लीजिए जो कि 1186 तक का, आपको इसमें से प्रॉफिट लेके निकल जाना है, ठीक है। अगर लॉन्ग टर्म के लिए लेना है, जो मैं लॉन्ग टर्म वीडियो बनाता हूँ उसी में लेके चलिए, क्योंकि इसका पैटर्न जो डेवलप हुआ है ना, ये swingtrade का पैटर्न है, तो इस हिसाब से हम इसमें swingtrade कर रहे हैं। लेकिन कोई भी बाई करेंगे फ्रेंड्स, आप खुद का भी एनालिसिस कर लीजिए और एक स्टॉक में आपका ज़्यादा से ज़्यादा फाइव परसेंट तक का इन्वेस्टमेंट कीजिए, उससे ज़्यादा मत कीजिए, ठीक है। और इसी टाइम पे आप इन्वेस्टमेंट कीजिए ताकि आपको आने वाले दिनों में बढ़िया सा प्रॉफिट मिल सकता है। लेकिन अगर आप रिस्क के चक्कर में अगर आप बैठे रहेंगे, ठीक है, कि नहीं स्टॉक और नीचे आएगा फिर मैं बाय करूँगा, इससे कोई गारंटी नहीं होता है ना फ्रेंड्स। लेकिन फिर भी ठीक है, यहाँ पे फाइव परसेंटेज का रिस्क भी है, हम्म, और यहाँ पे लेकिन फोर्टी परसेंटेज का गेन भी है, ये आप सोच लीजिए फ्रेंड्स, ठीक है। लेकिन कोई भी इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, खुद का एनालिसिस करके इन्वेस्टमेंट के लिए कर लीजिए फ्रेंड्स। ये वीडियो को अगर आपने लाइक नहीं किया अभी तक, वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए। अगर चैनल पे नया है, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए फ्रेंड्स। आपका एक सब्सक्राइब और लाइक मेरा मोटिवेशन बिल्ड करता है कि अच्छा सा वीडियो बनाने के लिए। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।